दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे IRCTC से train ticket kaise cancel kare, ticket cancel करने के बाद रिफंड कब और कैसे मिलेगा। अगर आप किसी भी क्लास का train ticket cancel करते हैं तो उसका रिफंड कितना मिलेगा और कितने घंटे पहले अगर हम train ticket cancel करें तो कितना रिफंड मिलेगा, उसके बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
आप IRCTC rail connect application को ओपन कर लेंगे। इसके बाद आप एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे। आप ऊपर लॉगिन के आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप फोर डिजिट एम पिन इंटर करेंगे और यहाँ पे आप कैप्चा एंटर करेंगे। कैप्चा एंटर करने के बाद आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करते ही आपके सामने एप्लीकेशन का कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। ट्रेन का टिकट कैंसिल करने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा कैंसिल टिकट का। अगर आपको यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है कैंसिल टिकट का तो यहाँ पर आप माई बुकिंग पे क्लिक करेंगे। आप यहाँ ट्रेन के आइकन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप सबसे ऊपर थ्री डॉट पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा कैंसिल टिकट का। आप यहाँ से भी train ticket cancel कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से train ticket cancel करेंगे। तो हम यहाँ पे कैंसिल टिकट के आइकन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको किस ट्रेन का टिकट cancel करना है आपको उस पर क्लिक करना है। जैसा कि हमें यहाँ पे एक ही train ticket यहाँ पे हमने बुक किया तो हमको इसी को cancel करना है, तो हम यहाँ पे ट्रेन के आइकन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद अब आप यहाँ पे कंफर्म करेंगे। अगर आपने इस ट्रेन में दो या चार या छः पर्सन का टिकट बुक करके रखा है, अगर आप उनमें से किसी एक या दो पर्सन का टिकट cancel करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको उनके नाम के आगे आपको यहाँ पे बॉक्स मिल जाएगा, आपको उस बॉक्स पे टिक कर देना है। अगर आप सभी का टिकट cancel करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सेलेक्ट ऑल आपको इसमें बॉक्स पे टिक कर देना है। तो यहाँ से आप सभी का train ticket cancel कर सकते हैं। आपको जितने पर्सन का train ticket cancel करना है आपको उसके नाम के आगे बॉक्स का सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप सभी का train ticket cancel करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सेलेक्ट ऑल के सामने आपको बॉक्स मिल जाएगा, आपको उस पर टिक कर देना है। अब आप नीचे आएंगे, आपको यहाँ पे कैंसिल का आइकन दिख जाएगा, आप कैंसिल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे एक बार फिर से यहाँ पे यस कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे टिकट कैंसिल्ड हो चुका है। यहाँ पे आपको करंट स्टेटस देखने को मिल जाएगी कैंसिल्ड, और यहाँ पे आपको रिफंड अमाउंट देखने को मिल जाएगा। तो जैसा कि हमने यहाँ पे टिकट cancel किया तो cancel करने के बाद मुझे यहाँ पे पच्चीस रुपये का यहाँ पर रिफंड अमाउंट मिला है। ये अमाउंट आपको उसी बैंक अकाउंट में जाएगा। टिकट बुक करते समय आपने पेमेंट किस प्लेटफॉर्म से किया था, क्रेडिट कार्ड से किया था, डेबिट कार्ड से या नेट बैंकिंग से या वॉलेट से, आपने जिससे थ्रू पेमेंट किया था उसी में वापस रिटर्न चला जाएगा ये आपका रिफंड अमाउंट। अब हम आपको जानकारी देंगे अगर आप किसी भी क्लास का train ticket cancel करते हैं, जैसे कि थर्ड एसी का, स्लीपर का, सेकेंड सीटिंग का, तो यहाँ पे आप अगर कंफर्म टिकट cancel करते हैं तो कितना अमाउंट आपका रिफंड आएगा। अगर आप waiting list train ticket cancel करते हैं तो कितना आपका अमाउंट रिफंड आएगा और कितने दिनों में आएगा। अगर आपका ट्रेन में कंफर्म टिकट है, ट्रेन निकलने से 48 घंटे पहले अगर आप train ticket cancel करते हैं तो अगर आपका टिकट फर्स्ट एसी में है तो आपका यहाँ पे दो सौ चालीस रुपये आपका यहाँ पे कैंसिलेशन चार्ज लगेगा। अगर आपका टिकट एसी टू टीयर में है या फिर फर्स्ट एसी में है तो यहाँ पे आपका एक सौ अस्सी रुपये लगेगा कैंसिलेशन चार्जेस। अगर आपका टिकट एसी थ्री टीयर में है यानी थर्ड एसी में है या फिर एसी चेयर कार में है या फिर एसी थ्री इकॉनमी में है तो यहाँ पे आपका एक सौ बीस रुपये लगेगा कैंसिलेशन चार्जेस। अगर आपका टिकट स्लीपर क्लास में है तो यहाँ पे आपका कैंसिलेशन चार्ज लगेगा साठ रुपये। अगर आप ट्रेन निकलने से 48 घंटे पहले train ticket cancel करते हैं, वो भी कंफर्म टिकट। अगर आपका टिकट वेटिंग लिस्ट है, जैसे कि आरएल वेटिंग लिस्ट है, पी की वेटिंग लिस्ट है या फिर जनरल वेटिंग लिस्ट है, चार्ट प्रिपेयर होने के बाद अगर आपका टिकट कंफर्म नहीं होता है तो आपके अकाउंट में यहाँ पे ऑटोमेटिक टिकट कैंसिल हो जाएगा और आपके अकाउंट में यहाँ पे फुल अमाउंट रिफंड कर दिया जाएगा। अगर आपने टिकट ई टिकट बुक किया है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से, अगर आपने टिकट बुक किया है जैसे कि किसी एप्लीकेशन से या फिर आपने किसी वेबसाइट से टिकट बुक किया है, अगर आपने काउंटर से टिकट बुक किया है तो यहाँ पे आपका अमाउंट रिफंड नहीं होता है। लेकिन अगर आपने ऑनलाइन टिकट बुक किया है, ई टिकट बुक किया है, तो आप वेटिंग लिस्ट टिकट में सफ़र नहीं कर पाएंगे। अगर आपने काउंटर से टिकट लिया है, वेटिंग लिस्ट है, तो आप सफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पे कई सारे यहाँ पे रूल एंड पॉलिसी होती हैं अलग अलग। अगर आप ऑनलाइन टिकट बुक करते हैं तो उसकी यहाँ पे रिफ़ंड रूल पॉलिसी अलग है। अगर आप काउंटर से टिकट बुक करते हैं तो उसकी यहाँ पे rule and refund policy, cancellation policy अलग है। अगर आपका Tatkal ticket है या फिर आपका वेटिंग लिस्ट है Tatkal ticket, या फिर आपका कंफर्म है Tatkal ticket, आपने यहाँ पे Tatkal ticket online ticket book किया हो या फिर आपने काउंटर से लिया हो Tatkal ticket, अगर आप Tatkal ticket cancel करते हैं तो आपका यहाँ पे कोई भी अमाउंट रिफंड नहीं किया जाएगा।
IRCTC की train ticket cancellation refund rule policy की लिस्ट बहुत ही लंबी है। अगर आप काउंटर से train ticket book करते हैं तो उसके यहाँ पे कैंसिलेशन रिफंड रूल पॉलिसी अलग है। अगर आप ऑनलाइन train ticket book करते हैं तो उसकी यहाँ पे कैंसिलेशन के रिफंड एंड रूल पॉलिसी अलग है। काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, लेकिन मैंने आपको इसमें वीडियो में कैंसिलेशन रिफंड के काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने आपको बता दी है। इस पर आपके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊँगा कैंसिलेशन एंड रिफंड पॉलिसी के। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो को लेकर कोई कन्फ्यूजन है या train ticket cancellation को लेकर कुछ आपके मन में शंका है, आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।